श्रीमत भग्वत गीता द्विती अध्याय गीता का सार संजे ने कहा करुणा से व्याप्त शोक युक्त अश्रुपूरित ने त्रोंवाले अर्जुन को देख कर मदसुदन कृष्ण ने ये शब्द कहे श्री भग्वान ने कहा हे अर्जुन तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे यह उस मनुष्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मुल्यों को जानता हो इससे उच्छ लोग की नहीं अपितु अपियश की प्राप्ती होती है हे प्रिथा इस हीन नपुनसक्ता को प्राप्त मत हो या तुम्हें शुभा नहीं देती हे शत्रुमों के दमन करता हिरदय की छुद्र दुरवलता को त्याक कर युद्ध के लिए खड़े हो जाओ अरजुन ने कहा हे शत्रुहनता हे मधसुदन मैं युद्ध भूमी में किस तरह भेश्म तथा द्रोण जैसे पुजनी वेक्तियों पर उलटकर बान चलाऊंगा ऐसे महापुर्शों को जो मेरे गुरु है उन्हें मारकर जीने की अपेक्षा इस संसार में भीक मांगकर खाना अच्छा है भले ही वे संसारिक लाब के एक्छुक हों किन्तु हैं तो गुरुजन ही यदि उनका वद होता है तो हमारे द्वारा भोग्य प्रतेक वस्तु उनके रक्त से सनी होगी हम यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए क्या श्रेष्ट है को जीतना या उनके द्वारा जीते जाना यदि हम द्रितराष्ट के पुत्रों का वद कर देते हैं तो हमें जीवित रहने की आवश्यक्ता नहीं है फिर भी वे युद्ध में हमारे समक्ष खड़े हैं अब मैं अपनी क्रिपन दुरबलता के कारण अपना करतब्य भूल गया हूँ और सारा धैर खो चुका हूँ ऐसी अवस्था में मैं आप से पूछ रहा हूँ कि जो मेरी लिए श्रेष्कर हो उसे निश्चित रूप से बताएं अब मैं आपका शिष्य हूँ और आपका शरनागत हूँ क्रिप्या मुझे उपदेश दें मुझे ऐसा कोई साधन नहीं दिखता जो मेरी इंद्रियों को सुखाने वाले इस शोग को दूर कर सके स्वर्ग पर देवताओं के अधिपत्य की तरह इस धन्धान संपन सारी पृत्वी पर निश्कंटक राज्य प्राप्त करके भी मैं शोग को दूर नहीं कर सकूँगा संजय ने कहा इस प्रकार कहने के बाद शत्रुनों का दमन करने वाला अर्जुन क्रिश्न से बोला हे गोविंद मैं युद्ध नहीं करूँगा और चुप हो गया हे भरत्वन शिद्रत्राष्ट उस समय दोनों सेनाओं के मध्य शोकमगन अर्जुन से क्रिश्न ने मानों हसते हुए ये शब्द कहे श्री भगवान ने कहा तुम पांडित्य पूर्ण वचन कहते हुए उनके लिए शोक कर रहे हो जो शोक करने योगी नहीं है जो विद्वान होते हैं वे ना तो जीवित के लिए ना ही मृत के लिए शोक करते हैं ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं न रहा हूँ या तुम न रहे हो अथवा ये समस्त राजा न रहे हो और न ऐसा है कि भविश्य में हम लोग नहीं रहेंगे जिस प्रकार शरीरधारी आत्मा इस शरीर में बाल्यावस्था से तरुन अवस्था में और फिर व्रिधावस्था में निरंतर अग्रसर होता रहता है उसी प्रकार मृत्ति होने पर आत्मा दूसरे शरीर में चला जाता है। धीर वेक्ति ऐसे परिवर्तन से मोह को नहीं प्राप्त होता। हे कुंति पुत्र सुख तथा दुख का छणिक उदय तथा काल क्रम में उनका अंतर ध्यान होना सर्दी तथा गर्मी की रित्मों के आने जाने के समान है। हे भरत्वन्शी वे इंद्री बोध से उत्पन होते हैं और मनुश्य को चाहिए कि अविचल भाव से उनको सहन करना सीखे। हे पुरुष रिष्ठ जो पुरुष सुख तथा दुख में विचलित नहीं होता और इन दोनों में संभाव रहता है वो अनिश्यत रूप से मुक्ति के योग्य है। तत्व दर्शियों ने यह निश्कर्ष निकाला है कि असत का कोई चीरस्थाई तो नहीं है किन्तु सत अपरिवर्थित रहता है। उन्होंने इन दोनों की प्रकृत के अध्यन द्वारा यह निश्कर्ष निकाला है। जो सारे शरीर में व्याप्त है उसे ही तुम अविनाशी समझो या अव्याय आत्मा को नश्ट करने में कोई भी समर्थ नहीं है। क्योंकि आत्मा ना तो मरता है और ना ही मारा जाता है। आत्मा अविनाशी अजन्मा शाश्वत तथा अव्य है वह भला किसी को कैसे मार सकता है या मरवा सकता है। जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए वस्त्र धारन करता है। उसी प्रकार आत्मा पुराने तथा व्यर्थ के शरीर को त्याग कर नवीन भौतिक शरीर धारन करता है। या आत्मा न तो कभी किसी शस्त्र द्वारा खंड-खंड किया जा सकता है। न अगनी द्वारा जलाया जा सकता है। न जल द्वारा भिगोया या वायु द्वारा सुखाया जा सकता है। यह आत्मा अखंडित तथा अघुलनशील है इसे न तो जलाय जा सकता है नहीं सुखाया जा सकता है यह शाश्वत सर्व्यापी अविकारी स्थिर तथा सदैव एक सा रहने वाला है यह आत्मा अव्यक्त अकल्पनी तथा अपरिवर्थनी कहा जाता है यह जान कर तुम्हें शरीर के लिए शोक नहीं करना चाहिए, किन्तु यदि तुम यह सोचते हो कि आत्मा सदा जन्म लेता है तथा सदा मरता है तो भी हे महाबाहु तुम्हारे शोक करने का कोई कारण नहीं है, जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है और मृत्यु के पश्चाद तब विपालन में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए, सारे जिव प्रारंभ में अव्यक्त रहते हैं, मध्य अवस्था में व्यक्त होते हैं और विनस्थ होने पर पुना अव्यक्त हो जाते हैं, अता शोक करने की क्या आवश्यक्ता है? कोई आत्मा को आश्चर से देखता है कोई इसे आश्च्यर की तरह बताता है तथा कोई इसे आश्च्यर की तरह सुनता है किन्त कोई-कोई इसके विश्य में सुन कर भी कुछ नहीं कर पाते ये भरत्वन्शी शरीर में रहने वाले का कभी भी वद नहीं किया जा सकता अता तुम्हें किसी भी जीव के लिए शोक करने की आवश्यक्ता नहीं है छत्री होने के नाते अपने विशिष्ट धर्म का विचार करते हुए तुम्हें जानना चाहिए कि धर्म के लिए युद्ध करने से बढ़कर तुम्हारे लिए अन्य कोई कारे नहीं है अता तुम्हें संकोच करने की कोई अवश्यक्ता नहीं है हे पार्थ वे छत्रिय सुखी हैं जिन्हें ऐसे युद्ध के अउसर अपने आप प्राप्थ होते हैं जिससे उनके लिए स्वर्ग लोग के द्वार खुल जाते हैं किन्त यदि तुम युद्ध करने के स्वधर्म को संपन्न नहीं करते हो तुम्हें निश्चित रूप से अपने करतव्व की उपेक्षा करने का पाप लगेगा और तुम युद्धा के रूप में भी अपना यश खोदोगे लोग सदैव तुम्हारे अपयश का वरणन करेंगे और सम्मानित व्यक्ति के लिए अपयश तो मृत्यु से भी बढ़खर है जिन जिन महान युद्धाव ने तुम्हारे नाम तथा यश को सम्मान दिया है वे सोचेंगे कि तुमने दर के मारे युद्ध भूमी छोड़ दी और इस तरह वे तुम्हें तुछ मानेंगे तुम्हारे शत्रु अनेक प्रकार के कटु शब्दों से तुम्हारा वरनन करेंगे और तुम्हारे सामर्थ का उपहास करेंगे तुम्हारे लिए इससे दुखदाई और क्या हो सकता है एकुंति पुत्र तुम यदि युद्ध में मारे जाओगे तो स्वर्ग प्राप्त करोगे या यदि तुम जीवित जाओगे तो पृत्वी के सामराज का भोग करोगे अताध्रिन संकल्प करके खड़े हो जाओ और युद्ध करो तुम सुख या दुख, हान या लाब, विजय या पराजय का विचार किये बिना युद्ध के लिए युद्ध करो ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा यहा मेंने वैशलेशिक अध्यन द्वारा इस ज्ञान का वरण किया है अता निश्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूं उसे सुनो हे प्रिथापुत्र तुम यदि ऐसे ज्ञान से कर्म करोगे तो तुम कर्मों के बंधन से अपने को मुक्त कर सकते हो इस प्रियास में ना तो हानी होती है ना ही रास अपितु इस पत पर की गई अल्प प्रगती भी महानभय से रक्षा करती है जो इस मार्ग पर चलते हैं वे प्रयोजन में द्रिन रहते हैं और उनका लक्ष भी एक होता है हे कुरुंदन जो दिन प्रतिज्य नहीं है उनकी बुद्धी अनेक शाखाओं में विभक्त रहती है आल्प ज्यानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारित शब्दों के प्रती अत्यधिक आसत रहते हैं जो स्वर्ग की प्राप्ति अच्छे जन शक्ति इत्यादी के लिए विविद सकाम कर्म करने की संतुस्ति करते हैं इंद्रिय त्रिप्ति तथा एश्वर में जीवन की अभिलाशा के कारण वे कहते हैं कि इससे बढ़कर और कुछ भी नहीं जो लोग इंद्रिय भोग तथा भौतिक एश्वर के प्रती अत्यधिक आसत होने से ऐसी वस्तुओं से मोगरस्त हो जाते हैं उनके मनों में भगवान के प्रती भक्ति का द्रिन निश्चे नहीं होता वेदों में मुख्तिया प्रकृत के तीनों गुणों का वरणन हुआ है हे अरजुन इन तीनों गुणों से उपर उठो समस्त द्वैतों और लाब तथा सुरक्षा की सारी चिंताओं से मुख्त होकर आत्म परायन बनो एक छोटे से कूप का सारा कार एक विशाल जलाशर से तुरंत पूरा हो जाता है इसी प्रकार वेदों के आंतरिक तात्पर जानने वाले को उनके सारे प्रयोजन सिद्ध हो जाते है तुम्हें अपना कर्म करने का अधिकार है किन्तु कर्म के फलों के तुम अधिकारी नहीं हो तुम ना तो कभी अपने आपको अपने कर्मों के फलों का कारण मानो ना ही कर्म ना करने में कभी आसत हो हे अर्जुन जय अथ्वा पराजय की समस्त आसकती त्याग कर संभाव से अपना कर्म करो ऐसी समता योग कहलाती है हे धननजय भक्ती के द्वारा समस्त गरहित कारियों से दूर रहो और उसी भाव से भगवान की शरण ग्रहन करो जो व्यक्ती अपने सकाम कर्म फलों को भोगना चाहते हैं वे ग्रिपन हैं भक्ती में सनलगन मनुष्य इस जीवन में ही अच्छे तथा भूरे कारियों से अपने को मुक्त कर लेता है अतायोग के लिए प्रयत्न करो क्योंकि सारा कारे कोशल यही है इस तरह भगवत भक्ती में लगे रहकर बड़े-बड़े रिशी, मुनी, अथ्वा भक्तगन अपने आपको इस भोतिक संसार में कर्म के फलों से मुक्त कर लेते हैं इस प्रकारवे जन्म मृत्यु के चक्र से छूट जाते हैं और भगवान के पास जाकर उस अवस्था को प्राप्त करते हैं जो समस्त दुखों से परे है जब तुम्हारी बुद्धी मोह रूपी सघनवन को पार कर जाएगी तो तुम सुने हुए तथा सुनने योग्य सब के प्रती अन्यमनस्क हो जाओगे जब तुम्हारा मन वेदों की अलंकार मई भाषा से विचलित न हो और वह आत्म साक्षातकार की समाधी में स्थिर हो जाए तब तुम्हें दिव्वे चेतना प्राप्त हो जाएगी अर्जुन ने कहा हे कृष्ण आध्यात्म में लीन चेतना वाले व्यक्ति के क्या लक्षण है वह कैसे बोलता है तथा उसकी भाषा क्या है वह किस तरह बैड़ता और चलता है श्री भगवन ने कहा हे पार्थ जब मनुष्य मनोधर्म से उत्पन होने वाले इंद्रिय त्रिप्ति की समस्त कामनाओं का परित्याग कर देता है और जब इस तरह से विशुद्ध हुआ उसका मन आत्मा में संदोश प्राप्त करता है तो वह विशुद्ध दिव्य चेतना को प्राप्त कहा जाता है। जो त्रे तपों के होने पर भी मन में विचलित नहीं होता तथा सुख में प्रसन्न नहीं होता और जो आसकती भय तथा क्रोध से मुग्त है वह इस्थिर मन वाला मुनी कहलाता है। इस भावतिक जगत में जो विक्ती न तो शुब की प्राप्ती से हरशित होता है और न अशुब के प्राप्त होने पर उससे घ्रना करता है वह पूर्ण ज्यान में इस्थिर होता है। जिस प्रकार कचुवा अपने अंगों को संकुचित करके खोल के भीतर कर लेता है। उसी तरह से मनुष्य अपनी इंद्रियों को इंद्री विश्यों से खीच लेता है और वह पूर्ण चेतना में दिन्दता पुर्वक स्थिर होता है। देह धारी जियू इंद्री भोग से भले ही निव्रित हो जाए पर उसमें इंद्री भोगों की इच्छा बनी रहती है। लेकिन उत्तमरस के अनभव होने से ऐसे कारियों को बंद करने पर वह भक्ती में इस्थिर हो जाता है। हे अरजुन इंद्रियां इतनी प्रबल तथा वेगवान हैं कि वे उस विवेकी पुरुष के मन को भी बलपुर्वक हर लेती हैं जो उन्हें वश में करने का प्रयत्न करता है। जो इंद्रियों को पुर्णतया वश में रखते हुए इंद्रिय संयमन करता है और अपनी चेतना को मुझ में स्थिर कर देता है वह मनुष्य स्थिर बुद्धी कहलाता है। इंद्री विश्यों का चींतन करते हुए मनुष्य की उसमें आशक्ति उत्पन्न हो जाती है और ऐसी आशक्ति से काम उत्पन्न होता है और फिर काम से क्रोध प्रकट होता है। पुनह गिर जाता है किन्तु समस्तराग तथा द्वेश्य, मुक्त एवं अपनी इंद्रियों को सैयम द्वारा वश्में करने में समर्थ व्यक्ति भगवान की पूर्ण कृपा प्राप्त कर सकता है। प्रमिश्वर से संबंधित नहीं है, उसकी न तो बुद्धी दिव्य होती है और नहीं मनिस्थिर होता है। जिसके बिना शान्ती की कोई संभावना नहीं है, शान्ती के बिना सुख हो भी कैसे सकता है। जिस प्रकार पानी में तेरते नाव को प्रचंड वायु दूर बहा ले जाती है, उसी प्रकार विचरण शील इंद्रियों में से कोई एक जिस पर मन निरंतर लगा रहता है, मनुष्य की बुद्धी को हर लेती है। अतः हे महा बाहु जिस पुरुष्य की इंद्रियां अपने अपने विश्यों से सब प्रकार से विरत होकर उसके वश में हैं, उसी की बुद्धी निसंदेह इस्थिर है। जो सब जीवों के लिए रात्री है, वह आत्म सयमी के जागने का समय है, और जो समस्त जीवों के जागने का समय है, वह आत्म निरिक्षक मुनी के लिए रात्री है। जो पुरिश समुद्र में निरंतर प्रवेश करती रहने वाले नदियों के समान इच्छाओं की निरंतर प्रवा से विचलित नहीं होता, और जो सदेव स्थिर रहता है, वही शांती प्राप्त करता है, वह नहीं जो ऐसी इच्छाओं को तुष्ट करने की चेश्टा करता जिस व्यक्ति ने इंद्रिय त्रिप्ति की समस्त इच्छाओं का परित्याग कर दिया है जो इच्छाओं से रहित रहता है और जिसने सारी ममता त्याग दिये तथा अहंकार से रहित है वही वास्तविक शांति को प्राप्त करता है यह आध्यात्मिक तथा इश्वरिय जीव का पत्व है जिसे प्राप्त करके मनुष्य मोहित नहीं होता यदि कोई जीवन के अंतिम समय में भी इस तरह इस्थित हो तो वह भगवत धाम में प्रवेश कर सकता है इस प्रकार श्रीमत भगवत गीता के दुती अध्याय गीता का सार का भक्ति वेदान्त तात्पर पुर्ल हुआ हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे झाल झाल